Hello everyone, this is Avinash from AERONS India. आज हम बात करेंगे हमारा नया LIVE MIXER ASM22 के बारे में। तो चलिए जानते हैं ASM22 के बारे में। ये एक 22 चैनल LIVE AUDIO MIXER है। इसमें 18 माइक लाइन मोनो इनपुट है, 4 स्टेरियो इनपुट है। हर एक मोनो चैनल में 48 वोल्ट फैंटम पावर का on off switch and 100 hertz low cut का ऑन ऑफ स्विच है। लेफ्ट और राइट मेन आउटपुट में 7 बैंड GEQ है, 2 इंडिविजुअल इफेक्ट प्रोसेसर है, हर एक में 99 इफेक्ट अवेलेबल है। USB और BLUETOOTH है, उसके साथ रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। 2 ऑक्स, 2 ग्रुप, 2 इफेक्ट आउट भी है। यह है ASM22 का power socket, power on off switch, left और right main stereo output, aux 1, aux 2 का आउटपुट। यह चैनल 1 का XLR mic input, line input, 48 volt phantom power switch, gain knob, 100 hertz low cut switch, 3 band EQ, HF का नॉब, MF का फ्रीक्वेंसी सिलेक्शन नॉब, MF का गेन नॉब, LF का knob, aux 1, aux 2, pre fader selection switch, effect 1, effect 2, pan knob, mute switch, group 1 2 selection करने के लिए स्विच, ग्रुप 3 4 सिलेक्शन करने के लिए स्विच, मेन आउटपुट सिलेक्शन करने के लिए स्विच, पीक LED indicator. ये इसका फेडर जो कि 100 mm है और काफ़ी स्मूथ है। ये इसका PFL selection करने के लिए स्विच। इसे चैनल 1 to 18 तक सेम ही फंक्शन है। चैनल 19 to 22 stereo channel है। स्टेरियो चैनल का लेफ्ट और right RC input, left और राइट P38 input. Stereo channel को मोनो और स्टेरियो सिलेक्शन करने के लिए switch, gain knob, 3 band EQ, बाकी same to same channel 1 to 18 जैसा सेम है। ये चैनल 21 एंड 22 है, बस चैनल 21 22 में MP3 और बाईपास सिलेक्शन करने के लिए स्विच है और बाकी 19 और 20 जैसा सेम ही है। इफेक्ट 1 की फेडर, इफेक्ट 2 की फेडर, ग्रुप 1 2 की fader, LED level indicator, group 1 2 और मेन सिलेक्शन करने के लिए स्विच, ग्रुप 3 4 की fader, LED level indicator, group 3 4 और मेन सिलेक्शन करने के लिए स्विच, मेन लेफ्ट और राइट का फेडर।
ये इफेक्ट प्रोसेसर पार्ट, इसमें दो इंडिविजुअल इफेक्ट प्रोसेसर है, हर एक में इंडिविजुअली 99 इफेक्ट है। इफेक्ट को सिलेक्ट करने के लिए आपको प्रोग्राम नॉब को घुमाना पड़ेगा। जो भी इफेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद उसको प्रेस करना पड़ेगा। प्रेस करने के बाद वो सिलेक्ट हो जाएगा। ऐसे ही आप नंबर 2 इफेक्ट को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। ये इसका टैप स्विच, ये है इफेक्ट 1 का नॉब, ये इसका पैरामीटर नॉब, ये इसका इफेक्ट 2 और उसका पैरामीटर नॉब, यह है ऑक्स 1, यह है ऑक्स 2 का नॉब, ये रिटर्न का नॉब, ये सबवूफर आउटपुट का फ्रीक्वेंसी ट्यून करने के लिए नॉब, ये उसका गेन। इफेक्ट 1 को ऑक्स 1 में सेंड करने के लिए नॉब, इफेक्ट 1 को ऑक्स 2 में सेंड करने के लिए नॉब, इफेक्ट 2 को ऑक्स 1 में सेंड करने के लिए नॉब, इफेक्ट 2 को ऑक्स 2 में सेंड करने के लिए नॉब। मेन आउट का सिग्नल एलईडी इंडिकेटर, हेडफोन का जैक, हेडफोन का वॉल्यूम नॉब। लेफ्ट और राइट मेन आउटपुट का 7 बैंड GEQ। EQ को ऑन करने के लिए आपको EQ on button को प्रेस करना पड़ेगा। ये लेफ्ट का EQ on हो गया। ऐसे ही आप राइट को भी ऑन कर सकते हैं। उसके बाद आप अपने हिसाब से EQ को एडजस्ट कर सकते हैं। ग्रुप 1, ग्रुप 2, ग्रुप 3, ग्रुप 4 और सबवूफर का आउटपुट, इफेक्ट 1, इफेक्ट 2 का आउटपुट, लेफ्ट और राइट का मेन आउटपुट, लेफ्ट और राइट रिटर्न जैक। यह है इसका मल्टीमीडिया सेक्शन। मल्टीमीडिया सेक्शन में आप USB, BLUETOOTH, recording और PC connect कर सकते हैं। मल्टीमीडिया 21 और 22 नंबर चैनल में ही आपको मिलेगा। मल्टीमीडिया को इन करने के लिए आपको ये वाला बटन प्रेस करना पड़ेगा। पेन ड्राइव को प्ले करने के लिए आपको पेन ड्राइव को USB slot में इंसर्ट करना पड़ेगा। उसके बाद ये उसको रीड करना स्टार्ट कर देगा। प्रोग्राम बटन को घुमा के आप ट्रैक को प्रीवियस नेक्स्ट कर सकते हैं और एक बार प्रेस करने से वो पॉज हो जाता है और दूसरी बार प्रेस करने से वो प्ले हो जाता है। यह है उसका मोड सिलेक्शन स्विच। आप रिकॉर्डिंग के लिए इसको एक बार प्रेस करेंगे, इसके बाद ये प्रोग्राम बटन को प्रेस करने से रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद मोड बटन को प्रेस करके आप रिकॉर्डिंग को स्टोर कर सकते हैं।
BLUETOOTH के लिए आपको मोड बटन को प्रेस करना पड़ेगा। ये ऐसे BLUETOOTH लिख के आ जाएगा। अब आपका फ़ोन में WN audio लिख के आ जाएगा। उसके साथ आपको पेयर करना है। पेयर करने के बाद वो कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद आप जो भी गाना प्ले करके चला सकते हैं। MIXER को पीसी से कनेक्ट करने के लिए आपको ये वाला USB to USB wire चाहिए। USB का वन साइड आप पीसी के साथ कनेक्ट करेंगे और दूसरा साइड आप MIXER के साथ कनेक्ट करेंगे। ये ऐसे पीसी लिख के आ जाएगा। इसके बाद आपको जो भी गाना प्ले करना है कर सकते हैं। वो प्ले करने के बाद 21 और 22 नंबर चैनल को, फेडर को आपको ऑफ करना पड़ेगा और लेफ्ट और राइट मेन चैनल को आपको ऑफ करना पड़ेगा। अभी आप पीसी से ये प्ले कर सकते हैं और रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। तो पीसी के साथ MIXER को ऐसे ही कनेक्ट करना है।
अगर ये video आपको अच्छा लगा तो video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। video देखने के लिए धन्यवाद।